नमस्कार, study iq PCS channel पर आपका स्वागत है। PCS up to date program की खासियत आप जानते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि हमने ये प्रोग्राम शुरू इसलिए किया है ताकि आपको परीक्षा में सहूलियत हो। इस प्रोग्राम की खासियत फिर से बता देते हैं, दिन भर चर्चा में रहे नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट इवेंट्स को इसमें कवर किया जाता है। और पहले ये प्रोग्राम एक एक न्यूज़ इवेंट के बेस पर तैयार होता था, लेकिन अब ये कंपाइल्ड फॉर्मेट में पब्लिश होगा। हमें उम्मीद है कि ये पहल आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। तो आइए आज के PCS Up To Date की शुरुआत करते हैं। इस साल मार्च में हीट वेव के कारण देश में गेहूं के उत्पादन में पिछले साल की तुलना में 10 परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। इसके चलते ICAR यानी Indian Council of Agricultural Research ने गेहूं की एक नई हीट रेजिस्टेंट किस्म निकाली है। इसे पूसा अहिल्या या H I one six three four नाम दिया गया है। पूसा अहिल्या को इंदौर स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने पंजाब और गुजरात के बीजों को क्रॉसिंग करवाकर विकसित किया है। इस प्रजाति को भारत के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों के लिए देर से बुआई सिंचित अवस्था में अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए चिन्हित किया गया है। बताया जा रहा है कि यदि किसान देर से बुआई करते हैं तो उस परिस्थिति में यह फसलों को हीट वेव से बचाती है। सामान्य तौर पर गेहूं को अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है और मार्च अप्रैल में इसकी कटाई होती है, लेकिन पूसा अहिल्या को दिसंबर जनवरी तक बोया जा सकता है। सौ दिन में इसमें फ्लावरिंग हो जाती है, यानी मार्च अप्रैल में कटाई की जा सकती है। पूसा अहिल्या की औसत उत्पादन क्षमता इक्यावन दशमलव छह क्विंटल प्रति हेक्टेयर और अधिकतम उत्पादन क्षमता सत्तर दशमलव छह क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। इसका दाना बड़ा, कठोर, चमकदार और प्रोटीन युक्त होता है। तीन साल के फील्ड ट्रायल्स के बाद ये किस्म अगले सीजन से कल्टीवेशन के लिए उपलब्ध होगी। इधर कनाडा और डेनमार्क के बीच चल रहा उनचास साल पुराना आर्कटिक विवाद अब खत्म हो गया है। दोनों देश 1973 में नॉरिस स्ट्रेट के माध्यम से एक सीमा बनाने के लिए सहमत हुए थे, लेकिन उस दौरान हंस द्वीप पर कोई सहमति नहीं हो पाई थी। ये द्वीप उत्तरी ध्रुव से लगभग 1100 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। उनचास वर्षों से इस पथरीले द्वीप को लेकर विवाद चलता आ रहा था। इस क्षेत्रीय विवाद को मीडिया द्वारा विस्की युद्ध कहा गया। समझौते के मुताबिक इस 1.3 स्क्वायर किलोमीटर के द्वीप पर एक सीमा रेखा खींची जाएगी। द्वीप का 60 फीसदी हिस्सा डेनमार्क का और बाकी का हिस्सा कनाडा का होगा। नॉरिस स्ट्रेट में तेल और गैस के रिजर्व मौजूद हैं, लेकिन यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया के एक international law professor Michael Bias के मुताबिक ये रिसोर्सेज काफी गहराई में हैं और आइसबर्ग्स की अधिकता होने के कारण यहाँ ड्रिलिंग मुमकिन नहीं है।
मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने हाल ही में एनर्जी कंजम्पशन के लिए VAWT यानी वर्टिकल एक्सेस विंड टर्बाइन और solar PV hybrid solar mill जैसे नए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू किया है। ये तकनीक रात दिन ऊर्जा का उत्पादन करेगी। बताया जा रहा है कि वर्टिकल एक्सेस विंड टर्बाइन पारंपरिक हॉरिजॉन्टल एक्सेस विंड टर्बाइन की तुलना में 15% ज्यादा इफेक्टिव है। यह पारंपरिक ऊर्जा पर निर्भरता को घटाने में सहायक होगा। Wind Stream Energy Technologies India Private Limited ने पहला fully integrated hybrid renewable energy product बनाया है, जो एक साथ सोलर और विंड एनर्जी से विद्युत उत्पादन करेगा। इसके कॉम्पैक्ट साइज के कारण इसे आसानी से माउंट किया जा सकता है और इसकी मेंटेनेंस भी बहुत कम है। अनुमान लगाया जा रहा है कि VAWT technology 25 सालों तक लगभग 13,140 kWh पर एनम ऊर्जा पैदा करेगी और लगभग दो लाख उनसठ हजार पाँच सौ पंद्रह केजी कार्बन एमिशन को घटाएगी। केरल में जल्दी ही Indian Innovation Centre for Graphene स्थापित किया जाएगा। यह देश का पहला ग्राफीन रिसर्च और डेवलपमेंट नॉलेज सेंटर होगा। इसे इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा राज्य सरकार के सहयोग से बनाया जा रहा है। यह सेंटर कोच्चि के किन्फ्रा हाईटेक पार्क में स्थित होगा। गुरुवार को मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन की उपस्थिति में इस परियोजना के सभी इंप्लीमेंटिंग पार्टनर्स एक एमओयू पर हस्ताक्षर करेंगे। परियोजना के क्रियान्वयन के लिए Digital University Kerala, Centre for Materials of Electronics Technology यानी सीमेट और टाटा स्टील एक साथ मिलकर काम करेंगे। Digital University Kerala graphene transfer की सुविधा देने के साथ ही एप्लीकेशंस डेवलप करेगा, जबकि सीमेट ऐसी एप्लीकेशंस के लिए जरूरी ग्राफीन सिंथेसिस और डेवलपमेंट का काम करेगा। टाटा स्टील इसमें प्रमुख औद्योगिक भागीदार होगा। अगर ग्राफीन की बात करें तो यह एक प्रॉमिसिंग नैनो मटेरियल है। इसका कारण है इसके एक्सेप्शनल गुण। यह सबसे पतला होने के बावजूद भी स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल है। अन्य सभी मटेरियल्स की तुलना में सबसे अच्छी तरह उष्मा का संचालन करता है। इसके अलावा ये एक अच्छा इलेक्ट्रिक कंडक्टर भी है। ऑप्टिकली ट्रांसपेरेंट होने के बाद भी ये इतना सघन है कि गैसेज इससे पास नहीं हो पाती। उदाहरण के लिए हीलियम, जो कि स्मॉलेस्ट गैस एटम है, वो भी इससे गुजर नहीं पाता। ग्राफीन को सुपर मटेरियल ऑफ फ्यूचर भी कहते हैं। जल शक्ति मंत्रालय कल बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 पर नेशनल वर्कशॉप का आयोजन करेगा। सेंट्रल वाटर कमीशन कल भारत में डैम सेफ्टी गवर्नेंस के लिए बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 पर एक दिन की नेशनल वर्कशॉप का आयोजन करने वाला है। सेंट्रल वाटर कमीशन जल संसाधन के क्षेत्र में भारत का प्रमुख तकनीकी संगठन है। वर्तमान में ये कमीशन जल शक्ति मंत्रालय के अटैच्ड ऑफिस के रूप में कार्य कर रहा है। अगर हम बांधों की बात करें तो वर्तमान में भारत में 5,334 बड़े बांध हैं, जबकि अन्य 411 बड़े बांध निर्माण के विभिन्न चरण में हैं। सबसे ज्यादा बांध हैं महाराष्ट्र में, जबकि मध्य प्रदेश और गुजरात दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं।
भारत में 80 परसेंट बांध 25 वर्ष से अधिक पुराने हैं और 227 से अधिक बांध 100 वर्ष से अधिक पुराने हैं। बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 संसद द्वारा अधिनियमित किया गया था और ये 30 दिसंबर 2021 से प्रभाव में आया। अधिनियम का मकसद बांध की विफलता से संबंधित आपदाओं की रोकथाम के लिए किसी बांध की निगरानी, निरीक्षण, संचालन और रखरखाव सुनिश्चित करना है और उनके सुरक्षित काम के लिए एक संस्थागत तंत्र प्रदान करना है। अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय बांध सुरक्षा समिति यानी एनसीडीएस के गठन को नोटिफाई कर दिया है। इसके अलावा राष्ट्रीय बांध सुरक्षा प्राधिकरण को भी स्थापित किया गया है, जो बांध सुरक्षा नीतियों और मानकों के नेशनल इंप्लीमेंटेशन को सुनिश्चित करेगा। दुनिया का सबसे बड़ा professional network LinkedIn United Nations Women के साथ पार्टनरशिप में महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए पाँच लाख यूएस डॉलर इन्वेस्ट करने जा रहा है। इस प्रोजेक्ट के तहत महाराष्ट्र में एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाएगा, जिसमें 2000 महिलाओं में जॉब फेयर्स, मेंटरिंग सेशंस और पीयर टू पीयर नेटवर्क्स के माध्यम से डिजिटल, सॉफ्ट और रोजगार से जुड़े स्किल्स डेवलप किए जाएंगे। पंद्रह महीनों के बाद इस पायलट प्रोजेक्ट के फीडबैक के मुताबिक प्रोग्राम्स में सुधार किए जाएंगे और फिर इसे एशिया पैसिफिक के दूसरे देशों में भी लागू किया जाएगा। तीन साल के रीजनल कोलैबोरेशन से महिलाओं के स्किल में बढ़ोतरी की जाएगी। आंकड़ों के मुताबिक चौवन दशमलव छह परसेंट पुरुषों के मुकाबले केवल इकतालीस दशमलव तीन परसेंट महिलाओं के पास ही इंटरनेट का एक्सेस है। ये जेंडर गैप को दर्शाता है। इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन यानी आईटीयू के मुताबिक 2013 से 2017 के बीच एशिया में जेंडर गैप 17 फीसदी से बढ़कर 24 फीसदी तक पहुंच गया है। पुरुषों और लड़कों की तुलना में महिलाओं और लड़कियों तक एजुकेशन का एक्सेस भी कम होता है, जिसके चलते इस डिजिटल दुनिया में उन्हें कम इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज मिल पाती हैं। लिंक्डइन और यूएन वुमेन इस पार्टनरशिप के जरिए इस गैप को कम करने की कोशिश करेंगे। तो आज के PCS up to date program में इतना ही। मिलते हैं कल के प्रोग्राम में नई और ज़रूरी खबरों के साथ। अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार।